Next question. Question says a closed loop P Q R S carrying a current is placed in a uniform magnetic field. If the magnetic force on the segment PS, SR and R Q are F1, F2, F3 respectively and are in the plane of the paper. सवाल है along and along the direction shown. सवाल ये force on the segment QP, uh, will, uh, will be, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। अगेन बढ़िया वेक्टर्स का और magnetic field को यूज़ करने वाला कॉन्सेप्चुअल अच्छा सवाल है, आ, मुश्किल नहीं है, अच्छा सवाल है। कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे चेक होंगे, सिर्फ अच्छे, आ, स्टूडेंट्स जो हैं वो इसको पहली बार में सही कर पाते हैं। मैं चाहता हूँ आपको सबको ये सवाल करना आता हो। ऑलराइट, तो इसको ऐसे समझते हैं कि मान लीजिए ये आपका सेगमेंट है, वायर सेगमेंट, ऑलराइट, ये आपका वायर सेगमेंट है, इसका जो हमने नामकरण कर रखा है वो P Q R S, यहाँ पे ये P Q R S इस तरह से हमने वायर के नाम दिए हुए हैं। और इनके ऊपर जो लगने वाला फोर्स है वो है आपका ये वाला फोर्स है F1 इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में आपका F2 और यहाँ पे आपका F3 और इस डायरेक्शन में है आपका F4 force होएगा यहाँ पे। नाउ आ, क्योंकि ये uniform magnetic field में रखा हुआ है, आपका क्लोज लूप है, तो ये बात अपने को पता है कि यहाँ पे नेट फोर्स जो है एफ नेट, आ, उसकी वैल्यू ज़ीरो होएगी, यानी कि, आ, which implies, uh, which implies F one plus F two plus F three plus F four, vector sum इन चारों का ज़ीरो आएगा। नाउ इन चारों का वेक्टर सम ज़ीरो आने का मतलब क्या है, अगर हम एफ फोर के कंपोनेंट्स बनाएं तो अगर मान लीजिए एंगल थीटा है तो इसका एक कंपोनेंट इधर आएगा और एक कंपोनेंट नहीं, सॉरी, एक कंपोनेंट इसका इधर आएगा और एक कंपोनेंट इसका इधर आएगा। ऑलराइट, तो ये एंगल अगर थीटा है तो ये वाला थीटा होएगा एंगल और ये वाला एंगल थीटा हो जाएगा। सो ये आपका एफ फोर, अ, फोर्स है, ये वाला कंपोनेंट आपका आएगा एफ फोर, अ, कॉस थीटा और ये वाला होएगा F four, अ, sine theta. Now क्योंकि इसके ऊपर लगने वाला हॉरिजॉन्टल एक्स और वाई डायरेक्शन दोनों का फोर्स ज़ीरो है, इसका मतलब यह है कि आपका जो एफ फोर कॉस थीटा होएगा, ये लगने वाला फोर्स, उसकी वैल्यू एफ टू के बराबर होनी चाहिए, और ये वाला जो एफ फोर, अ, साइन थीटा जो फोर्स है, ये वाला जो साइन थीटा वाला फोर्स है वो इन दोनों के सम के बराबर होना चाहिए, अ, वेक्टर सम यानी कि F one minus F three के बराबर होना चाहिए फोर्स। तो ये हमारी इक्वेशन नंबर वन आ गई, ये हमारी इक्वेशन नंबर टू आ गई। हमें बताना है एफ फोर का मैग्नीट्यूड क्या होएगा। नाउ अगर, अ, हाँ, अगर तो हमें बताना हो एंगल कितना है ये थीटा, तो हम इन दोनों को डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन हमें बताना है वैल्यू क्या होएगी, तो इन दोनों को अगर हम स्क्वायर करके ऐड कर दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमें ये पता है sine theta, sine square theta plus cos square theta one होता है, तो आपका लेफ्ट हैंड साइड जो बन जाएगा एफ फोर का स्क्वायर, यहाँ पे ये हो जाएगा एफ टू का square plus F one minus F three का स्क्वायर। नाउ एफ फोर की वैल्यू के लिए आप इसका अंडर रूट इस तरफ ले सकते हैं। सो बेस, ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस, हम कह सकते हैं कि आपका option number D F three minus F one का स्क्वायर प्लस F टू का स्क्वायर का whole under root, option number D, uh, would be the right answer.